हेलो दोस्तों, phd का एक नया नोटिफिकेशन स्टार्ट हो गया है जो कि IISER Behrampur से है। दोस्तों ये काफ़ी अच्छा इंस्टीट्यूट है और इन्होंने काफ़ी सारे सब्जेक्ट के लिए आवेदन मांगे हैं। तो इन्होंने सबसे पहले यहाँ पर बताया है कि जिन जिन सब्जेक्ट के लिए ये एडमिशन देते हैं तो ये लिखे हुए हैं यहाँ पर, जैसे कि बायोलॉजिकल साइंस, केमिकल साइंस वगैरह। आगे इन्होंने यहाँ पर जिनके लिए आवेदन मांगे गए हैं तो वो डिपार्टमेंट के नाम बताए हैं, जैसे कि biological science, chemical science, computer science, earth and environmental science, mathematical science, physical science discipline. और आगे इन्होंने यहाँ पर कुछ और इन्फॉर्मेशन जानकारी चाहिए आपको फैकल्टी मेंबर्स वगैरह के बारे में, तो यहाँ पर लिंक दिया हुआ है, तो आप इस लिंक पर जाकर इनके फैकल्टी मेंबर के बारे में जानकारी ले सकते हैं। और आपको Apply किस प्रकार से करना है तो यहाँ पर लिंक दी हुई है जिस पर आप Apply कर सकते हैं। ये सभी लिंक दोस्तों आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएंगी, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन के अंदर दे देंगे, जहाँ से आप अदर इन्फॉर्मेशन भी देख सकते हैं जो भी ऑनगोइंग एप्लीकेशन है उन सभी के बारे में। और दोस्तों यदि आपको कुछ परेशानी आ रही है फॉर्म फिलअप करने के अंदर तो यहाँ पर ईमेल एड्रेस वगैरह दिए हुए हैं दो, तो आप इन पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं यदि आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो। और आगे दोस्तों इन्होंने यहाँ पर eligibility criteria वगैरह बताया है। तो दोस्तों एलिजिबिलिटी के अंदर इन्होंने बताया कि यदि आपके पास M S C M tech degree है सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ में तो आप आवेदन कर सकते हैं। और फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन बताया है S C S T P W D category वालों के लिए। और दोस्तों आगे इन्होंने फोर्थ पॉइंट के अंदर बताया है कि आपके पास में एडिशनली ये कोई सर्टिफिकेट होना चाहिए, जैसे कि नेशनल लेवल एग्जामिनेशन का, जैसे कि NET, GATE, U G C J R F, C S I J R F, D B T J R F, I C M R, inspire, JEST, ये सभी किसी भी प्रकार का हो तो ये आपके पास होना चाहिए। तो ये लिखा हुआ है, तो ये मस्ट बताया गया है कि होना ही चाहिए। और एग्जामिशन वगैरह बताया हुआ है कि किन किन को एग्जामिशन दिया जाएगा, ये वैलिड गेट स्कोर से कि इनकी रिक्वायरमेंट ना भी हो उनके लिए चलेगी। जैसे कि कोई एम बी बी एस वगैरह हो तो वो उनको ये रिक्वायरमेंट वगैरह नहीं चाहिए। और आगे रिजर्वेशन पॉलिसी ये बताया है कि ministry of education government of India के अकॉर्डिंग रहेगी। और दोस्तों इन्होंने एज के अंदर बताया कि ट्वेंटी एट ईयर्स से ओल्ड ज़्यादा नहीं होना चाहिए ज्वाइनिंग के वक्त, और तीन साल का रिलैक्सेशन मिलेगा ओबीसी वालों के लिए जो नॉन क्रीमी लेयर से हो, और फाइव परसेंट का relaxation S C S T P W D category वालों को मिलेगा। और फाइनेंशियल असिस्टेंस भी मिलेगी यहाँ पर रेगुलर रहने वालों को IISER Behrampur की तरफ से, या एक्सटर्नल फंडिंग एजेंसी जो भी आपके पास में है फेलोशिप वगैरह तो उनसे। और सिलेक्शन मोड भी इन्होंने बताया कि ये इंटरव्यू के बेस पर होगा, इंटरव्यू ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों मोड से हो सकता है, किसी भी मोड से। और आपसे कम्युनिकेशन ईमेल आईडी दोबारा ही किया जाएगा। तो दोस्तों अपना ईमेल एड्रेस जो भी हो वो सही डालिएगा। और इन्होंने बताया कि यदि कोई फाइनल ईयर के अंदर है तो वो भी एलिजिबल है, भर सकते हैं, बट उनका जुलाई वगैरह से पहले पहले उनके पास में सर्टिफिकेट वगैरह आ जाना चाहिए। और सिलेक्शन प्रोसेस ये बताया कि शॉर्ट लिस्ट वगैरह किया जाएगा और इंटरव्यू के लिए। और आगे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह बताई है कि ये अट्ठाईस फरवरी से फॉर्म स्टार्ट हो गया था और क्लोजिंग डेट इसकी सत्रह मार्च रहेगी।
और दोस्तों इन्होंने यहाँ पर इंटरव्यू कॉल लेटर 22 मार्च को इशू करेंगे और इंटरव्यू आपका 15 से 22 अप्रैल को हो जाएगा। और आपको यदि कोई परेशानी आ रही तो आप इनके सभी ईमेल एड्रेस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इन्होंने यहाँ पर डिपार्टमेंट के हिसाब से सभी ईमेल एड्रेस वगैरह दिए हैं, तो आप इन पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दोस्तों ये था शॉर्ट नोटिफिकेशन। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमसे Telegram पर भी जुड़ सकते हैं ऐसे ही phd से रिलेटेड नए अपडेट के लिए।